हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल BTEUP Study Point में। और फ्रेंड बात करने वाले हैं पॉलिटेक्निक के entrance exam. दोस्तों आपको पता होगा जबकि chemistry से क्लासेस चल रही थी, प्रमुख गैसें, इंपॉर्टेंट गैसेस से रिलेटेड दो क्लासेस हो चुके थे बहुत ही अच्छी तरीके से। आज दोस्त आपका थर्ड क्लास है जिसमें दोस्त आपको टॉप टेन क्वेश्चन बताएंगे और दोस्त वही क्वेश्चन बताएंगे जो कि बार-बार entrance exam में पूछा जाता है या दोस्त आने की पूरी पूरी संभावनाएं रहती हैं। तो चलते हैं क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। और दोस्त वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा और जो भी फ्रेंड चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही दोस्त वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा ताकि दोस्त अधिक से अधिक स्टूडेंट के पास पहुंच सके और वे भी दोस्त entrance exam में अच्छे से अच्छे नंबर ला सके। और दोस्त आपको बता दें अभी जैसे ही क्लास खत्म होगा वहां उसके लास्ट में आपको दो क्वेश्चन देंगे जिसका आंसर दोस्त आप हमें कमेंट करके आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जो भी फ्रेंड हमारे दोनों क्वेश्चनों का आंसर देंगे उनका नाम मैं अगले नेक्स्ट वीडियो में उनका मैं नाम लेने वाला हूं। तो आप जो क्वेश्चन है उस पर आप अच्छी तरीके से क्वेश्चनों को पढ़ के आप कमेंट जरूर करिएगा। और फ्रेंड जो भी इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहा है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करिएगा जिससे आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं क्लासेस को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे दोस्त आज का आपका जो पहला क्वेश्चन है 21 नंबर क्वेश्चन, NaOH में NaOH विलयन में SO2 सल्फर डाइऑक्साइड प्रवाहित करने से बनता है। ये क्वेश्चन दोस्त पॉलिटेक्निक के entrance exam 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है। और दोस्त इसमें आपको पूछ रहा है सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन में सल्फर डाइऑक्साइड प्रवाहित करने से क्या बनता है। तो दोस्त जो हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड जब प्रवाहित करेंगे दोस्त तो उससे हमारा क्या बनेगा, यहाँ पे आप देखिएगा इसमें आपका जो बनेगा वो आपका यहाँ पे Na2SO3 क्या बनेगा दोस्त, Na2SO3 बनेगा, Na2SO3 बनेगा। अगर यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड के विलयन में अगर सल्फर डाइऑक्साइड प्रवाहित करेंगे तो वो हमारा Na2SO3 बनेगा। ऑप्शन में देखते हैं दोस्त तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जितने क्वेश्चन बताएंगे दोस्त सभी आपको entrance exam में पूछे हुए रहेंगे। और दोस्त ये ऐसे क्वेश्चन हैं जिनका दोस्त entrance exam में आने की भी संभावनाएं होती हैं। तो दोस्त ऐसे क्वेश्चन आपको रिपीटेड क्वेश्चन में देखने को मिल जाएंगे। चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 22 नंबर क्वेश्चन।
बाईस नंबर क्वेश्चन है, नाइट्रोजन धातु के साथ संयोग करके बनाती है। तो दोस्त जो आपका यहाँ पे देखते हैं, यो आपका नाइट्रोजन है, जिसे हम क्या कहते हैं दोस्त, एन से प्रदर्शित करते हैं। किसे दोस्त, एन से प्रदर्शित करते हैं, जिसका एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर की बात करते हैं दोस्त, इसका एटॉमिक नंबर आपका सेवन होता है, इसका एटॉमिक नंबर सेवन होता है। यह दोस्त एक रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन गैस है। कैसा है दोस्त, यह आपका रंगहीन, गंधहीन और स्वादहीन गैस है। यह दोस्त जो आपका नाइट्रोजन है, ये एक क्या है, अक्रिय गैस है। क्या है दोस्त, अक्रिय गैस है। अब दोस्त यहाँ पे एक एक पॉइंट को यहाँ पे क्लियर करते हुए चलेंगे, आपको कोई भी किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्त एंट्रेंस एग्जाम में। अब दोस्त क्वेश्चन पे आते हैं, तो क्वेश्चन बोल रहा था नाइट्रोजन धातु के साथ संयोग करके बनाती है। तो दोस्त जो आपका नाइट्रोजन है वो धातु के साथ संयोग करके क्या बनाती है, नाइट्राइट। क्या बनाती है दोस्त, नाइट्राइट बनाती है। ऑप्शन में देखते हैं दोस्त, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन है दोस्त, हाइड्रोजन क्लोराइड निम्न में से किसके साथ सफेद धुआं देती है। तो दोस्त जो हमारा एच सी एल होता है, यहाँ पे आप ध्यान रखिएगा, जो हमारा एच सी एल होता है हाइड्रोजन क्लोराइड किसके साथ सफेद धुआं देती है, तो वो हमारा किसके साथ देती है दोस्त, यहाँ पे आप देखिएगा वो हमारा एन एच थ्री अर्थात दोस्त अमोनिया के साथ। किसके साथ दोस्त, अमोनिया के साथ सफेद धुआं देती है। अमोनिया क्या है दोस्त, अमोनिया यह क्या है, रंगहीन तीक्ष्ण गंध वाली क्षारीय गैस है। कैसी गैस है दोस्त, क्षारीय गैस है। जितने आपको पॉइंट बता रहे हैं क्वेश्चन से रिलेटेड, तो क्वेश्चन को आप पॉइंट को ध्यान रखिएगा, जिससे दोस्त आने वाली एंट्रेंस एग्जाम में क्वेश्चन को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्त अमोनिया का मैंने बताया कि यह क्या है, रंगहीन तीक्ष्ण गंध वाली क्षारीय गैस है, जो क्या है, जल में अत्यधिक विलय होता है। क्या होता है दोस्त, वो आपका जल में अत्यधिक विलय होता है। इसका अणुभार, इसका अणुभार होता है दोस्त कितना, सेवनटीन, इसका अणुभार सत्रह होता है। यह एक क्या है, हल्की गैस है, ठीक है। अमोनिया क्या है दोस्त, हल्की गैस है। जितने आपको बेसिक प्रॉपर्टीज बता रहे हैं दोस्त, आप सब याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जिससे दोस्त एंट्रेंस एग्जाम में आप अच्छे से अच्छे नंबर वहां पे ला सकते हैं। तो दोस्त क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आपको बोला था हाइड्रोजन क्लोराइड निम्न में से किसके साथ धुआं देती है, तो वो हमारा अमोनिया के साथ देती है, एन एच थ्री के साथ सफेद धुआं देती है। ऑप्शन में दोस्त ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन दोस्त पॉलिटेक्निक के entrance exam 2009 में पूछा गया क्वेश्चन है। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौबीस नंबर क्वेश्चन।
24 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से आँसू गैस है। ये क्वेश्चन दोस्त पॉलिटेक्निक के entrance exam 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। और दोस्त इसमें आपका जो आँसू गैस है वो आपका क्या है, अमोनिया है। क्या है दोस्त, अमोनिया है, जिसे एन एच थ्री से प्रदर्शित करते हैं। जो आपका रासायनिक यहाँ पे फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, एन एच थ्री, जिसका दोस्त मैंने अभी आपको प्रॉपर्टीज के बारे में बता दिया। यह क्या है, तीक्ष्ण गंध वाली क्षारीय गैस है। कैसा गैस है दोस्त, यह तीक्ष्ण गंध वाली क्षारीय गैस है और जल में अत्यधिक विलय होती है। यह एक हल्की गैस है, इसलिए दोस्त जो इसमें से आँसू गैस आपका होगा वो आपका क्या होगा, अमोनिया होगा। और सी दोस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। कैसा दोस्त, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 25 नंबर क्वेश्चन। 25 नंबर क्वेश्चन है दोस्त, 25 नंबर क्वेश्चन, क्लोरीन के प्रभाव को नष्ट करने के लिए कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? तो दोस्त आप सभी को पता होगा जो आपकी क्लोरीन को प्रभाव को नष्ट करने के लिए कौन सा प्रयुक्त हुआ आपका सल्फर डाइऑक्साइड। क्या दोस्त, सल्फर डाइऑक्साइड, जिसका मैंने आपको प्रॉपर्टीज के बारे में बहुत ही अच्छी तरीके से वहां पे बता दिया है। सल्फर डाइऑक्साइड एस ओ टू, ठीक है, क्या है दोस्त, एस ओ टू, जिसका दोस्त क्लोरीन के प्रभाव को नष्ट करने के लिए कौन सी गैस प्रयोग होती है, वो आपकी सल्फर डाइऑक्साइड प्रयोग होती है। ठीक है, इसका उपयोग मैंने आपको बता दिया, इसका उपयोग दोस्त मैंने आपको बता दिया है। इसका उपयोग आप ऑक्सीकारक के रूप में करते हैं, अपचायक के रूप में करते हैं, कीटाणुनाशक दवाओं के रूप में करते हैं और चीनी उद्योग में भी इसका उपयोग होता है। और पेट्रोल के शुद्धिकरण के लिए S O two sulphur dioxide का प्रयोग करते हैं। तो जितने भी आपको टॉपिक बता रहे हैं, पॉइंट बता रहे हैं दोस्त, आप सब पॉइंट को क्लियर रखिएगा और दोस्त जिससे आपको अच्छे से अच्छे नंबर वहां पे लाने में सफल हो सके। और दोस्त क्लासेस अच्छे लगे तो एक प्यारा सा कमेंट जय हिंद करके आप हमें जरूर बताइएगा, जिससे दोस्त हमें भी पता चल सके आपको क्लासेस समझ में आ रही है नहीं। यहाँ पे दोस्त आपका बी इसका राइट आंसर हो जाएगा और सल्फर डाइऑक्साइड इसका आंसर हो जाएगा। और दोस्त लास्ट में मैंने आपको दो क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है और उन दोनों क्वेश्चनों का आपको आंसर हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है। और जो भी फ्रेंड दोनों सवालों का सही जवाब देगा उनका नाम मैं दोस्त अगले नेक्स्ट वीडियो को लास्ट में उनका नाम जरूर लूंगा। यहाँ पे दोस्त चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 26 नंबर क्वेश्चन। 26 नंबर क्वेश्चन है दोस्त, चीनी का शुद्धिकरण किस गैस द्वारा किया जाता है? तो दोस्त जो आपका चीनी का शुद्धिकरण मैंने आपको बताया यहाँ पे किसके द्वारा किया जाता है, तो वो आपका एस ओ टू, किसके द्वारा दोस्त, S O two sulphur dioxide के द्वारा चीनी का शुद्धिकरण किया जाता है। किसका दोस्त? अभी मैंने आपको बताया किस कहाँ पे उसका उसका सल्फर डाइऑक्साइड का यूज कहाँ कहाँ पे होता है। तो चीनी उद्योग में भी मैंने आपको बताया इसका यूज होता है। तो इसका यूज आपका चीनीकरण, चीनी के शुद्धिकरण में सल्फर डाइऑक्साइड का यहाँ पे प्रयोग करते हैं। ऑप्शन में देखते हैं दोस्त, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा और एस ओ टू इसका आंसर हो जाएगा, सल्फर डाइऑक्साइड चीनी के शुद्धिकरण के लिए प्रयोग करते हैं। चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, 27 नंबर क्वेश्चन है दोस्त, मांस आदि को सड़ने से बचाने के लिए निम्न में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें भी दोस्त आपका वही सेम रहेगा, S O two sulphur dioxide को मांस से, मांस को जो आपका सड़ने से बचाने के लिए सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। ये आपको कीटाणुनाशक के रूप में भी इसका प्रयोग किया जाता है। तो जितने आपको प्रयोग हैं, ये जितने आपको प्रॉपर्टीज हैं, गुण हैं, इसको आप ध्यान रखिएगा, जिससे दोस्त आप क्वेश्चन को बहुत ही जल्द सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्त ए आपका राइट आंसर हो जाएगा और सल्फर डाइऑक्साइड इसका आंसर हो जाएगा, जो कि मांस को सड़ने से बचाने के लिए सल्फर डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन ए दोस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, ओ टू का नाम रखने वाले वैज्ञानिक का नाम है। तो दोस्त ओ टू का नाम रखने वाले वैज्ञानिक थे वो हमारे कौन थे? लेवेसियो साहब थे। कौन थे दोस्त? लेवोसियो साहब थे। डी दोस्त इसका राइट आंसर है। चलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, twenty nine number question. Twenty nine number question है दोस्त, अमोनिया तथा ऑक्सीजन साथ साथ जलने पर उत्पन्न ज्वाला कौन सा रंग देती है? ये क्वेश्चन दोस्त पॉलिटेक्निक के entrance exam 2008 में पूछा गया था। इसमें आपको बोल रहा है अमोनिया एन एच थ्री और क्या दोस्त ऑक्सीजन एक साथ जलने पर उत्पन्न ज्वालों को कौन सा रंग देती है? तो यहाँ पे दो दोनों साथ साथ जलती हैं तो कौन सा पीला रंग यहाँ पे देती हैं? कौन सा रंग दोस्त पीला देती हैं रंग? ये ऑप्शन बी दोस्त इसका राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन। हैबर विधि द्वारा अमोनिया के व्यापारिक उत्पादन में उत्प्रेरक है। ये क्वेश्चन दोस्त पॉलिटेक्निक के entrance exam 2008 में पूछा गया क्वेश्चन है। और दोस्त इसमें आपको पूछ रहा है कि हैबर विधि द्वारा अमोनिया के व्यापारिक उत्पादन में उत्प्रेरक है। तो दोस्त हम हैबर विधि में जो अमोनिया का उत्पादन में जो आपका उत्प्रेरक का कार्य करता है, वहां पे उत्प्रेरक का कार्य आयरन करता है, अर्थात दोस्त एफई करता है वहां पे उत्प्रेरक का कार्य। किसका दोस्त? उत्प्रेरक का कार्य कौन सी विधि में? हैबर विधि में। ये आप ध्यान रखिएगा। सी दोस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा और एफ एफ ई इसका आंसर हो जाएगा। आशा करते हैं दोस्त क्लासेस आपको अच्छी तरीके से समझ में आ रही है, तो एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और चलते हैं यहाँ पे आपका जो दो क्वेश्चन यहाँ पे बोले हैं आपको देने के लिए, दो क्वेश्चन बताते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे आपका जो आज का दो क्वेश्चन था जो मैं आपके लिए लेकर आया हुआ हूँ, तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है दोस्त, मनुष्य को सर्वप्रथम किस धातु का ज्ञान हुआ? तो दोस्त इसमें आपको चार ऑप्शन है और चारों ऑप्शन में जो ऑप्शन सही है उसका जवाब आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, जिससे दोस्त आपका नेक्स्ट वीडियो में आपका भी नाम वहां पे ले सकूं। यहाँ पे दोस्त सेकंड नंबर क्वेश्चन तो था आपके लिए, कृत्रिम गोल्ड अर्थात तो रोल गोल्ड क्या होता है? ये क्वेश्चन दोस्त चार ऑप्शन इसमें भी है, आपको सही जवाब दोनों आप दोनों क्वेश्चनों का सही जवाब दोस्त आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और जो भी फ्रेंड चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और साथ ही दोस्त वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा ताकि दोस्त अधिक से अधिक स्टूडेंट के पास पहुंच सके और वे भी दोस्त entrance exam में अच्छे से अच्छे नंबर ला सके। और दोस्त अभी तक आपने हमारे सेकंड चैनल डियर अंश को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दोस्त डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके आप हमारे सेकंड चैनल डियर अंश को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसपे दोस्त बहुत ही जल्द आपको polytechnic entrance exam से रिलेटेड जो मैंने आपको टेस्ट सीरीज बताया है बहुत ही जल्द आपको देखने को मिल जाएगा। धन्यवाद।